नमस्कार दोस्तों जै मातादी स्वागित थे आप सबी लोगों का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों भगवान विश्णुजी और धन की देवी मातालक्ष्मी की कृपासे दो जुलाई मंगलवार को योगिनी एकादशी के दिन बना दिव्य दुरलब महाशुब सयोग सरवार्त सिध्धी अमरित सिध्धी योग महालक्ष्मी योग बारा राश्यों में से छे राशियां होंगी करोडपती माला माल जी हाँ दोस्तों अब भगवान विश्णुजी और मातालक्ष्मी की कृपासे बारा राश्यों में से छे राशी वालों की किस्मत चमकने वाली है और ये राशी वाले एकादशी के दिन धन से माला माल होने वाले हैं ये छे राशियां करोडपती बनने वाली है इन राशी वालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते अब कवरपती बनने से मालामाल बनने से जी हां दोस्तों आपको बता दे हिंदू शास्त्रों के अनुसार हर वरत का अपना महत्व और लाब होता है ऐसा माना जाता है कि वरत रखने से भगवान का देवय आशिरवात मिलता है और भगतों पर सुक और स्मृधी की वर्षा होती है सभी वरतों में एकादशी वरत का बहुती महत्वपूर्ण स्थान है हर वर्ष 24 एकादशिया होती है जुलाई के महीने में पढ़ने वाली पहली एकादशी को योगिनी एकादशी कहते हैं योगिनी एकादशी साल की 24 एकादश्यों में सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण मानी जाती है योगिनी एकादशी का बरत बिना अन और जहल के किया जाता है इस दिन भगवान विश्णु की आराधना करने से मनोवंचत फल की प्राप्ती होती है पंचांग के अनुसार आशाड मा के कृष्णपक्ष की एकादशी तित्थी की शुरुआत एक जुलाई को सुबह 10 बच कर 26 मिनिट पर शुरू होगी वहीं इसका समापन 2 जुलाई को सुबह 8 बच कर 42 मिनिट पर होगा ऐसे में 2 जुलाई को योगनी एकादशी व्रत किया जाएगा दोस्तों आपको हम बता दे कि इस दिन यानी एकादशी के दिन सरवार्त सिध्धी योग, रवी पुष्य योग, अम्रिद सिध्धी योग, महालक्ष्मी योग का निर्मान हुआ है जिसमें से 12 राश्यों में से कुछ राशी वालों को धनलाब प्राप्ती के योग है ये राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं और अब करोडपती बनने से इने कोई नहीं रोक सकता इन राशी वालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते इन पर भगवान विश्णू और माता लक्ष्मी की कृपा हो गई है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वो भागेशाली राशियां कौन कौन सी है दोस्तों आजकल की दुनिया में मनश्य के लिए पैसा बहुती जरूरी चीज हो गई है बिना पैसे के मनश्य कोई भी कार्य करने में समक्ष नहीं हो पाता यदि किसी भी कार्य की शुरूआत की जाती है तो उसमें धन की आवश्यक्ता जरूर पड़ती है बिना धन के कोई भी कार्य संपन होई नहीं पाता हर व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में धन की कभी भी कोई कमी ना हो वो अपना जीवन सुख वैभव के साथ व्यतीत करना चाहता है जिसके लिए वो दिन रात कड़ी मेहनत भी करता है जिससे वो बहुत सारा धन अरजित कर सके परन्तु इतनी मेहनत करने के बावजूद भी मनिश्य को सफलता प्राप्त नहीं हो पाती और वो सोच भी पड़ जाता है इतनी महनत करने के बावजूद भी सफलता हासिल क्यों नहीं हो पाई तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मनिश्य को महनत करने के साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए क्योंकि यदि किस्मत साथ ना दे तो मनिश्य को जीवन में सफलता नहीं मिल पाती और यदि किस्मत साथ दे तो मनिश्य अपनी कम महनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफलता प्राप्त कर सकता है उसको सभी सुख वैभव की वस्तुएं प्राप्त हो जाती है हिंदु धरम में ग्रह नक्षत्रों और राश्यों को बहुत जादा महत्व दिया जाता है यदि ग्रहों या फिर किसी नक्षत्र पर भी छोटा या बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है तो इसका सीधा असर व्यक्ति के जीवन पर भी देखने को मिलता है कुछ लोगों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है तो वहीं कुछ लोगों पर इसका बुरा समय के साथ-साथ व्यक्ति को उसके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलते है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत अभगवान श्री हरी विश्णु और मालक्ष्मी के आशिरवात से चमतने वाली है और इन राशिवालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुवात होने वाली है जी हाँ दोस्तों इन खुशनसीब और भागेशाली राशियों में से बात करें तो पहली राशी है मकर राशी, दोस्तों मकर राशी वालों को बता दे मालक्ष्मी और भगवान विश्णु जी आपके उपर बहुत महरबान हो रहे हैं और उनके आशिर्वाद से आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं, भगवान विश्णु और म आपके रुके हुई कार्य अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे, अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वो पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है, आप अपने सभी कर्दों से मुक्ती पाने में काम्याब भी रहेंगे, आपके द्वारा की गई कोशिश सफल होगी, समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपके आर्थिक सिती मजबूत बनी रहेगी, प्यापार में अचानक धनलाब होगा और सुक्षान्ती का वातावरन आपके घर में बना हुआ रहेगा साथ ही साथ मक्कर राशी वालों आपके उपर भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा सदेव बनी रहेगी, हालंकि इस राशी के लोग अपने उग्र सुभाव पर थोड़ा सयम रखे, आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों इस लिस्ट में अगली राशी की बात करें तो अगली राशी है मेश राशी, जियां दोस्तों मेश राशी वालों को बता दें कि इस समय शुभ महासयों से मालक्ष्मी और भगवान विश्चु की क्रिपा से आपको अब लाबदायक समय देखने को मिल सकता है आपके लिए इस समय में अब लाबदायक सित्यां बनी हुई है आपके लिए धनलाब के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं आपको अपने भविशे के लिए जो योजनाएं आपने बनाय रखी है वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर अमल करने का समय भी आ गया ह उन पर अमल करें सफलता आपके हाथ लगेगी साथ ही साथ अब आपको कोई बड़े कही बड़े फायदे देखने को मिलेंगे व्यावसाय के नए रस्ते बनते नजर आएंगे जो व्यक्ति नौकरी पेशावाले हैं उनको पद में उनती मिलेगी और उच्छ अधिकारियों का पुरा सयोग प्राप्त होगा साथी साथ समाज में मानसमान और प्रतिष्टा में व्रिदी होगी साथी साथ संतान प्राप्ति के एच्छुक लोगों को संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा माता पिता का आशिरवात आपको बड़ी उन्चायों पर लेकर जाएगा इस र पागिशाली राशी है कन्या राशी, दोस्तों कन्या राशी वालों के लिए भगवान विश्णु और मालक्ष्मी के आशिरवाद से अब इस समय खुश्यों की सौगात लेकर आया है, जीहां दोस्तों ये आपके लिए बहुती लाबदायक समय सिद्ध होगा, जीहां दोस्त और मालक्ष्णू की अपार कृपाद रिष्टी आपके उपर बनी रहेगी जिसकी वज़े से आपके घर परिवार में खुश्यों का वातावरन रहेगा परिवार में कुछ नई चीजों का अगमन भी हो सकता है जिसकी वज़े से आपके घर परिवार में सुक्षान्ती का वा आप तो हो सकती है, भगवान विश्णू और मालक्ष्मी के कृपा से समय आपके लिए कन्या राशी वालों बहुत ही लाबदायक रहने वाला है, अब बात करते हैं, अगली भागिशाली राशी की तो वो है मीन राशी, दोस्तों मीन राशी वालों पर भगवान विश्णू मालक्ष्मी का नाम लेकर कोई भी कारे शुरू करेंगे या नया कोई बिजनस शुरू करेंगे आपको उसमें अविश्य ही बड़ी सफलता प्राप्त होगी, आपके साथ आप सामाजिक रूप से अपनी अलग पैचान बनाने में काम्याब होंगे, साथ ही साथ छात्रों के शिक्षा के शेत्र में प्रगति के योग बन रहे हैं, परिवार का पुरा सयोग मिलेगा, दामपत्य जीवन सुख में रहेगा, जियां दोस्तों कहना गलत नहीं होगा, मीन राशी वालों अब आपको वे सभी खुश्यां प्राप्त होंगी, जिनके आप हकदार हैं, कुम्ब राशी, कुम्ब राशी वाले लोगों को बता दे कि भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की कृपा से आपके लिए बहुत ही शुब सयोग का निर्मान हो रहा है, इन राशी के लोगों के कारे और विचारों में एकागरिता और शान्ती रहेगी, आप लगातर सफल आपको धनलाब प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं, व्यवसाय में भारी धनलाब आपको प्राप्त होगा, आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं, जिससे अपने घर परिवार में खुश्यां बनी रहेगी, भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की कृपा से कुम राशी वालों समय आपके लिए बेहत अनोखूल है, इस समय का भरपूर लाव उठाएं, दोस्तों भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक सिती मजबूत पनी रहेगी और घर परिवार में खुश्यां आएंगी, बात करते हैं अग को अतियंत भारी धन लाव प्राप्त होने की संभावना है, साथ ही साथ इस राशी के लोगों को व्यापार और व्यावसाय में व्रिधी होगी, जो लोग नौकरी करते हैं उनको पद में तरकी मिलेगी और साथ ही साथ वेतन व्रिधी के भी योग है, जो लोग विदेश मे नौकरी करना चाते हैं या विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाते हैं तो आपको इसमें सफलता अविश्य ही प्राप्त होगी जी हां दोस्तों इस राशी के लोगों की आये में व्रिधी होगी जो लोग संतान प्राप्ती की इच्छा रखते हैं उनको संतान प्राप्ती का भी शुब अवसर प्राप्त होने वाला है। साथ ही साथ आपका प्रेम जीवन, दामपत्य जीवन, पैवाहिक जीवन, बहुत ही खुश्मे और आनन्द पूर्वक रहने वाला है। зमय को अपने हाथ से ना जाने दे। दोस्तों बात करते हैं अगली खुशनसीव और अगिशाली राषी की तो हो है वृषब राशी। दोस्तों वृषब राशी वाले लोगों को बता दे भगवान विष्नू और मालक्श्मी की विशेश कृपा आपके लिए बहुती अच् तो वो भी अवसर प्राप्त होगा जिसकी वज़े से आपकी जो भी कार्य है वे सफल होने होते चले जाएंगे। प्राप्त होगी जिससे आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी दोस्तों बात करते हैं अगली खुशनसीब और भागिशाली राशी की तो वो है व्रिश्चक राशी वाले लोगों को बता दे भगवान विश्टू और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपको कही शुब संदेश मिलने वाले हैं। आपके द्वारा की गई महनत से आपको अविश्चरी फायदा प्राप्त होगा आर्थिक सिती पहले से बहतर होगी आपके रुके हुए कार्य सफलता पूरवग बनेंगे दोस्तों के साथ मेल जोल भड़ेगा साथ ही साथ इस राशी के व्यक्तियों को परिवार और जीवन साथ का पुरा सयोग भी प्राप्त होगा आपकी मदूर वानी की वज़से आपके सभी अटके हुए कार्य सफलता पूरवग पूरे होंगे भगवान विश्चु और मालक्ष्मी की अपार कृपा आपके उपर बन रही है जिसकी वज़से आपके धन सम्मंद सभी परिशान दूर होंगी जो भी आपके रुखे कार्य वे अब सफलता पूरवग पूरे होंगे रिश्चक राशी वालों मालक्श्मी और भगवान विश्दु जी के आशिरवाद से अब आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको अविश्य ही सफलता प्राप्त होगी समय आपके आशिरवाद से अब बहुत बड़ी खुशकब्रियां प्राप्त होने वाली है यूं कहें कि ये राशी वाले माला माल होने वाले हैं इनको अनेक प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताएं भगवान विष्णू और मालक्ष्मी के आशिरवाद से अविश्य ही प्राप्त होने वाली है जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा जीहां दोस्तों भगवान विष्णू और मालक्ष्मी का आशिरवाद आप सभी को प्राप्त हो आप सची दिल से कमेंट बॉक्स में जै मा लक्ष्मी जरूर लिखे और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें जै मा लक्ष्मी